Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. After so long मैंने वीडियो क्यों नहीं अपलोड किया ये मैं आपको पहले बाद में बताऊंगी, पर ये मेरा सबसे पहला vlog है और ये रही मैं। सो, सुबह छः से सात मेरी Yoga class होती है। मैं सबसे पहले उठती हूँ, Yoga class जाती हूँ अपनी फ्रेंड्स के साथ, मतलब मेरी सिस्टर्स हैं ये। और ये रही हमारी Yoga class. मैंने बहुत छोटा सा वीडियो बनाया है आप लोगों को दिखाने के लिए। क्लास ख़त्म होने के बाद मैं शीर्षासन करती हूँ। ये स्किन और हेयर के लिए बहुत ही अच्छा होता है, आप लोग भी प्रैक्टिस करो। इवन योगा प्रैक्टिस करना बहुत अच्छी चीज़ है। घर आने के बाद मेरा जो बड़ा बेटा है वो स्कूल जाता है, उसको मैं रेडी करती हूँ सुबह। और अब हम जा रहे हैं उसको स्कूल छोड़ने के लिए। पहला दिन है जब अबीर भी साथ में जा रहा है। एक नया एडिशन हुआ मेरी Family में, अबीर। सो हम लोग सब कबीर को छोड़ने जा रहे हैं। कबीर को बहुत अच्छा लगता है स्कूल जाना और आज पहली बार अबीर छोड़ना है तो वो सबको बार बार बोल के बताएगा कि पूरे मतलब जब तक क्लास ख़त्म नहीं होती कि मेरा भाई मुझे छोड़ने आया है। क्योंकि आज घर में अभिषेक है तो पंडित जी सुबह के Shivling बना रहे हैं। ये रात में मिट्टी गलानी पड़ती है सुबह बनाने के लिए। फिर उसके बाद किचन में मुझे खाना बनाने की तैयारी वाला काम करना है, क्योंकि मैं सुबह नहा ली थी तो मैं थोड़ा बहुत किचन का पहले ही काम निपटा लेती हूँ। और ये बन चुके हैं बहुत सुंदर से Shivling. अब इनका हम अभिषेक करने वाले हैं कुछ देर बाद। खाना मैंने बना लिया है और ये मेरे हस्बैंड हैं जो कि ये बता रही कि सारा काम मैं करता हूँ, ये कुछ नहीं करती है। ये एक डिटॉक्स जूस है जो हम दोनों रोज़ पीते हैं। अगर आपको इसके बारे में पता करना है तो प्लीज़ comment में बताइएगा। खाना बनाने के साथ साथ मैंने बना लिया है ये पंचामृत जो कि प्रसाद में देना है आज कथा के बाद। और अब मैं जा रही हूँ नहाने। उसके बाद मैं हो गई हूँ रेडी, टड़ा, एक बहुत रंगीन सी साड़ी पहन के, जो कि एक बहुत पूजा अप्रोप्रिएट साड़ी है। ये शिफॉन की साड़ी है और मैंने इसमें एक पतली सी लेस लगाई है खुद से। और उसके बाद किचन का थोड़ा बहुत काम और पापा का व्रत है तो मैं उनके लिए बनाना शेक बना रही हूँ। और ये बना रही थी मैं पनीर की सब्ज़ी, क्योंकि अंकुर को रोज़ पनीर लगता है, मैं रोज़ प्रोटीन वाला कुछ बनाती हूँ। और ये दिखा रहे हैं कि मैं भी थोड़ी सी हेल्प करता हूँ किचन में, पर ऐसा कुछ नहीं है। ये रहे मेरे Family के बाकी मेंबर्स। ये मेरे फादर इन लॉ हैं पंडित जी, ये मेरे एक और फादर इन लॉ हैं, ये मेरी मदर इन लॉ, मतलब सारी की सारी Family मिलके आज अभिषेक करने वाले हैं। हम लोग थोड़ी सी तैयारी कर रहे हैं और बची हुई अभिषेक की देख सकते हो आप लोग, बड़े ज़ोरों शोरों से तैयारी चल रही है।
मम सपुत्रस्य सबान्धवस्य अखिल कुटुंब सहितायो समस्त भय व्याधि जरा।
वैसे तो हमारा रोज़ का रूटीन है कि मेरे सबसे बड़े बेटे को या तो पापा मम्मी लेने जाते हैं या हम लोग लेने जाते हैं, बट आज उसके चाचू उसको लेने गए थे क्योंकि घर में पूजा थी। वो वापस आ गया और इतना मन लगा के अभिषेक करा, उसको देख के बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा हम लोगों को, बहुत ज़्यादा कोऑपरेट कर रहा है।
पूजा ख़त्म होने के बाद कलावा बांधने का बहुत ज़्यादा क्रेज़ होता है सब में, मुझ में भी है। मुझे बहुत मोटा कलावा बांधना बहुत अच्छा लगता है। और बस पूजा ख़त्म हो गई, उसके बाद हम लोगों ने खाना खाया और फिर मैं स्टोर जाने के लिए रेडी हो गई। मैं छः बजे जाती हूँ नॉर्मली स्टोर, क्योंकि अभी मेरी लीव पे हूँ मैं सिक्स मंथ्स की। सिक्स मंथ्स कंप्लीट होगा उसके बाद मैं सुबह से जाया करूँगी। मैं खुद ड्राइव करके जाती हूँ। ये रही मेरी कार और मैं जा रही हूँ स्टोर। ये है मेरा स्टोर और ये है मेरी सिस्टर इन लॉ। हम लोग आजकल मिलके काम कर रहे हैं। ये मेरा मेन स्टोर है और सामने एक और स्टोर है जहाँ पे टेलर्स बैठते हैं, वर्कशॉप है मेरा। बाकी मेरे पास फीमेल स्टाफ भी है, मेल स्टाफ भी है और सब मिलके काम करते हैं। काम करना मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि यही मेरा पैशन है और बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगता है मुझे। अराउंड एट थर्टी स्टोर क्लोज़ करके हम लोग घर जाते हैं साथ में। और मैं बहुत अच्छी ड्राइवर हूँ, <laughs> बहुत अच्छे से ड्राइव करती हूँ। खुद की तारीफ़ नहीं कर रही हूँ पर सच में भी ऐसा है। घर आके देखा मैंने कि सागू बड़े बन रहे हैं, वो तेल में डालो तो पता नहीं क्यों इस बार फैल रहे थे, तो फिर हमने उसको तवे पे ही सेक लिया टिक्की को। और सबका व्रत था तो सबने यही खाया डिनर में। हमारे यहाँ पे डिनर ग्यारह बजे तक चलता है। फाइनली इलेवन फोर्टी फाइव तक हम लोग ऊपर जाते हैं सोने के लिए। उसमें भी बच्चे रात में पता नहीं सोने ही नहीं देते हैं और ये चलता ही रहता है। सो वो आज का दिन हो गया है ख़त्म। अब हम लोग जा रहे हैं सब सोने के लिए एक दूसरे को टाटा बाय करके। आई होप आपको मेरा vlog पसंद आया होगा, अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, तभी मेरा दूसरा बनाने का मन करेगा। प्लीज़ या please. And see you in the next video. Bye and take care.